आज हम बात करेंगे सेल्फ इंप्रूमेंट के बारे में बहुत सारे लोग बहुत सारे लड़के मुझसे पूछते हैं यार सेल्फ इंप्रूमेंट मैं खुद अपने आप से किस तरीके से करूँ तो इस वीडियो के अंदर में आप लोगों को वही बताने वाला कुछ छोटी सी हैबिट्स आप लोगों को चेंज करनी हैं जिनको हो सकता आपके लिए बहुत बड़ी हो और जो लोग करना चाते हैं उनके लिए बिल्कुल छोटी हो तो उन चीज़ों को आप लोगों अगर अपना होगे तो आप भी अपना सेल्फ इंप्रूमेंट कर सकते हो आप जो है अपने अंदर परिवरतन ला सकते हो सबसे पहली चीज़ के बारे में अगर बात करें वो यह है कि आप कौन अगर देखते हो तो उसे देखना बिल्कुल ही छोड़ दीजे चीज़ के बात में है उस चीज़ के बात में अखराब जाएगा उस से आपको क्या लगेगा आप पूरा दिन उसी के बारे में सोचते रहोगे जो भी चीज़ आप उसके इंदर देखते है तो ये आदत आप ज़रूर बदले जिससे आपके अंदर बहुत सारे परिवर्थन आएंगे। नमबर सेगिन्ड पर हम बात करने वाले हैं वो हैं एक्सराइज। हम मेंसे कई सारे लोग ऐसे होते हैं बाकी सब चीजों के बारे में ध्यान दे देते हैं बट exercise नहीं करते हैं यह बहुत बड़ी mistake कर रहे हैं अगर exercise नहीं कर रहे हैं exercise आप लोगों को जरूर करना है अगर आप लोग self improvement करना चाते हो अगर अपने अंदर changes लाने चाते हो तो आ आप लोगों का exercise करनी पड़ेगी exercise के अगर benefits के बारे में बात किया जाए तो बहुत सारे benefits है मेरे दोस्त क्या बताओं जितने बताओं उतने कम exercise के benefits आप लोगों को disease नहीं होगा आप लोगों का blood circulation साही रहेगा और बहुत सारी minor cases जो बिमारियां होती है disease होता है वो तो के अंदर जाए भारी बरकम वेड उठाए बट आप लोग 30-45 मिनट घर पर भी कोई भी हल्की फूल के exercise कर सकते हैं वोकिंग पर जा सकते हैं इस तरीके से अपनी बोडी को fit और active रख सकते हैं तो इस आदत इस habit को भी आप लोग ज़रूर अपना है नमबर थर्ड पर में आ चीज पानी है या फिर ये टार्गेट है हमारा इसे अचीव करना तो उस चीज को जरूर द्यान है कि उसके अंदर जितना भी आप लोगों स्ट्रगल करना पड़े जितना भी करना पड़े रियली बता रहा हूं आप लोगों को अगर आप लोगों को कितना self improvement मैसूस होगा मैं कुछ कह नहीं सकता आप लोगों को ये बहुत बड़ी achievement होती है अपने अंदर तो आप लोगों खुद को मैसूस होगा यार मेरे अंदर बहुत ज़रा improvement आया तब ही मैंने ये चीज अचीज अचीव किये तो आप लोग किसी भी struggle किसी भी चीज को लेकर के घबराएंगे नहीं आप लोग जरूर आगे बढ़ते जाएंगे तो कोई भी लक्षे अगर आप लोग निधारीत करते हो तो उस लक्षे को जरूर टार्गेट करें उस लक्षे को जरूर अचीव करने की कोशिश करें इसके अंदर ये चीज नहीं बहुत सारे लोग क्या कहते हैं मेरी य पायना तो उन लोगों को लगता है सर पर कोई बोज रख दिया, बट दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आप लोगों को रीडिंग की एबिट जरूर डालनी चाहिए, आप लोगों को दिन के अंदर एक से दो गंटे जरूर बुक्स पढ़नी चाहिए, जिससे आप लोग लोगों को रीडिंग जरूर करनी है, रीडिंग की एबिट जरूर डाली है, जिससे आप लोगों को यह नहीं है, रीडिंग का मतलब के कुछ भी आया, कुछ भी उठा के पढ़ रहे है, बट आप लोगों इस चीज का ध्यान देना है, अच्छी चीजे पढ़नी है, जिसस जिससे आप इंस्पायर होते हो जिससे कुछ आप लोग सीखते हो समझते हो तो इन चीजों के बारे में जरूर ध्यान दे इस हैबिट को भी आप लोग जरूर अपनाएं जरूर लेनी तो हम अरे दिमाग के नदर या फिर हमारे बोडी के नदर इंप्रूमेंट नहीं ला सकते हैं अगर आप लोग सथी तरीख से रेल इंप्रूमेंट लाना चाते हो तो आप लोगों साथ से आज घंठे नीन जरूर लेनी है जिससे क्या होगा आपकी mentally power भी enhance, increase, बढ़ेगी और आप लोगों खुद को ऐसा मैसूस होगा यार बहुत सारी changes मेरे body के अंदर आ रहे हैं अगर आप लोग अच्छे तरीके से नीन नहीं ले रहे हो तो आप लोगों ये सब चीजे देखने को मिल सकती है आप लोगों ये सबी दिक्कते हैं, हो सकती है तो आप लोगों साथ से आज गंटे जरूर नीन लेनी है जिससे आपकी body recovery होगी, आपकी muscles के लिए भी जरूरी है आपके mind, mentally health के लिए भी बहुत ज़्यादा जरूरी है नेक्स इस तरीकी की वीडियोज आप लोग देख सकते हैं अगर आप लोग मेरे से बात करना चाहते हैं आप लोगों कोई ऐसी समस्या है, कोई ऐसी query है जो आप लोग मुझसे पूछना चाहते हैं दोस्तों अगर बात करें, तो बहुत सारे लोग मुझे message करते रहते हैं, इस चीज को मैं accept करता हूँ जो कोशिश करता हूँ, मैं उन लोगों के सवालों के जवाब देने की, अगर आप लोगों कोई ऐसा जरूरी सवाल है, तो आप लोग क्या करिए अपनी जो Instagram की ID है, वहाँ पर जाहिए, आप लोग अपनी स्टोरी के अंदर मुझे जरूर मेंशन करिए, जहां से मुझे पता पड़ेगा, यार हाँ, ये बंदा मुझे कुछ पूछना चाता है, तो मैं वहाँ पर जाके, आप लोगों जो भी सवाल है, आप से